हेलो इस्टुडेंट मैं तनल राजपूत और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चनल इस्टुडेंट हम लोग इंटिग्रेशन कर रहे थे और इंटिग्रेशन में आप तक हम लोग 29 लेक्सर कम्प्लीट कर चुके हैं आज हम लेक्सर नमबर 30 स्टार्ट करेंगे इस्टुडेंट को इस्स्टार हम लोग कुसर करेंगे थे और कुछ नया भी स्टार्ट करेंगे Herz तो इस्टूएंट रहे हम लोग लास्ट टायम लोग इंटक्सरच कर रहे थे 7 के कर रही थे हमने question number 7 तक discuss किए थे, आज question number 8 start करेंगे, question number 8 8 number question हमारे पास, x plus 1 upon me student दो, x square plus 4x plus 5 ये लिखा कुछन है, ठीक है student दो ये question हमारे पास, तो इसको दो कैसे solve करेंगे, ठीक है तो हम लोगे पिछले lecture में इसकी type बताई दी ठीक है, तो सबसे पहले क्या किया था दो uns को हम लोग मानेंगा, ठीक है, uns बराबर होता है m d upon dx of her, plus capital N, ये formula होता है, ठीक है तो इस formula दोगो use करेंगे, हम लोग क्या हो जाएगा, x plus 1 is equal to capital M d upon dx of, हर को लिख देते हैं, x square, plus के 4x, plus के 5, plus के 5dn, और plus के capital N इसको लिख देते हैं, ये आजाएगा, x plus 1 is equal to हैगा, मारे पास M और इसका दोगो अपकल अंगल हो ठीक है, इसका डिफ्रेंसेशन करो कितना हैगा 2x plus 4 आएगा, ठीक है, plus capital N हैगा, इसका 2x हो जाएगा, 4x के कितना हैगा, 4 और 5 का हो जाएगा, 0 plus N, तो x plus 1 is equal to हो जाएगा, तो ये हो जाएगा, 2mx plus के 4m और प्लस N, ये आजाएगा, ठीक है, आपके एगरना देखो, दोनों तरफ, दोनों तरफ, x तथा, अचार, पद के, गुडांकों की तुलना, तुलना कर लेती है, दो तुलना कर रहें, ये तो कितना हैगा, मारे पास, ये आजाएगा, 2m is equal to हो जाएगा, दोगो, 2m is equal to हो जाएगा, 1 और यहां से आजागा दोगो 4M plus N is equal to हैजागा मारे पास 1 आजागा तो यहां से दोगो M की value हमें मिलगा M की value कितने आएगी 1 by 2 आएगी और यहां से दोगो M की value 1 by 2 यहां रख दोँगो 4 into 1 by 2 plus capital N is equal to 1 तो यह तो से cancel हो जाएगा टी कितना हैगा 2 आजाएगा तो 2 प्लस केप्टन N इसकल टू 1 तो M इसकल टू आजाएगा मारे पास माइनस का 1 आजाएगा यह आगा इस टून ठीक है अब क्या करना है देगो तो यहां से देगो अब यह वैलू ठाके ठीक है इसको हम लोग समीकर एक डालेंगे इसको डालते है समीकर 2 इसको ठीक है अब समीकर 2 से देखतों समीकर 2 से चलो वैलू रखे है देगो एकस प्लस 1 इसकल टू आएगा मारे पास 2 और M की वैलू को यहापर M की वैलू है मारे पास M की वैलू आएगा 1 वाई 2 और यह लिखाया है देगो 2x प्लस 4 और माइनस 1 इस टून ठीक है इस्टों देगो यह याद देखना है इसको sol ने करना है ऐसी लिखा रखना है जैसे लिखाया ठीक है बस value पूट कर दो अब यह आगया हमारे पास ठीक है अब यह हम समी काड एक में रख देंगे जागी दो हम समी काड एक से ठीक है एक से दो हो integration फ्लस फाइफ और दी एक्स यह आजएगा इसे इसमें रहे आप क्या गए बताये था हमने दी आप इसको क्या गाने अलग अलग बाग कर दो तो अलग अलग दो बाग करते हैं तो यह आजएगा मारे पास तो बाग करेंगे ति यह आएगा 1 by 2 और उपर लिखा दोगो उपर आए था मारे पास 2x plus 4 आए था माइनस ठीए 1 आए था शरी यह भी यह square से नहीं लिखना ठीक माट यह बाग कर दोगो अलग कर देते और नीचे आएगा 2x square शरी x square plus 4 plus 5 आएगा तो यहां से 2 अटा दो ठीए x square यह था x square plus के 4x और plus 5 और फिर माइनस 1 आपकों टीए यह आएगा x square plus के 4x plus 5 whole dx ठीक है इस तो इंदेगो यह आए देगा ठीए अलग अलग बाग कर देंगे यहां पर यहां पर बाग कर देना ठीक है अलग अलग अब divide करो दोगो अलग अलग इसको divide करेंगे तो यह आएगा 1 by 2 बाग कर लेते ठीक है यह आएगा मारे पास 2x plus 4 और dx और यह आएगा मारे पास x square 4x plus 5 माइनस टीए यह जागा दोगो dx upon x square plus 4x plus 5 यह आएगा ठीक है मारे पास तो सबसे बाग करना ठीक है अब देखो इसको हम लोग माल लेंगे ठीक माना x square plus 4x plus 5 is equal to t इस्टों ठीक है और इस्टों देखो यह हम इसको t मान रहे ठीक है तो यह सीक नीचे लिखना है ठीक है तो यह आजगा दोगो 2x plus यह आजगा 4 डिफरेंसे जगा ठीक है और यह आजगा दोगो dx equal to dt आजगा इसको solve करना उपर आएगा दोगो मारे पास 1 by 2 यह आजगा दो dt upon कितना जगा t आजगा फिर minus t इसको उमने दोगो यह type first बन जाता ठीक है तो type first में क्या अपड़ा था इसको मैं पूर बनाना ठीक है तो दोगो पूर बनाने लिए क्या काम करते थे में लोग सबसे पहले x square के गणा 1 होने चीए तो 1 तो पहली से यहाँ ठीक है तो अब अब क्या करेंगे दोगो 1 तो है तो इसको ऐसे लिख लेते दो x square plus 4x यहाँ पर x square plus 4x प्लस ठीक है अब दोगो इसटो हैं दोगो अब x के गणा का अधा करो ठीक है x का गणा कितना है दोगो 4 4 का अधा करो तो 2 आए गा ठीक है तो 2 का square करके जोड़ दो और गठा दो यहाँ पर तो में लोग क्या करेंगे दोगो यह जाएगा दोगो 2 का square जोड़ देंगे टीक है 2 का square गठा देंगे plus 5 यह जाएगा तो यह जाएगा दोगो 1 upon 2 log t यह माइनस यह जाएगा दोगो dx upon नीचे जाएगा दोगो यह तो whole square लेका है x plus 2 का whole square और यह तो 4 और plus 5 यह तो plus 5 जाएगा ठीक है तो यह जाएगा दोगो हमारे पास 1 by 2 log t की वेल लोग दो x square 4x plus 5 minus यह जाएगा दोगो dx upon नीचे जाएगा दोगो x plus 2 का whole square plus 1 का square लिख देते हैं अब दोगो यहाँ फे फार्मला लगेगा यहाँ फे फार्मला कौन सा लगेगा x square plus a square वाला फार्मला लगा दो तो यह answer आएगा मारे पास दोगो 1 by 2 log x square plus की 4x plus 5 यह आएगा दोगो यहाँ फे फार्मला होता है x square plus a square 1 upon a और यह था 10 inverse x upon a तो यह जाएगा x plus 2 x plus 2 upon में 1 आजाएगा और प्लेस यह जाएगा तो total final answer आएगा मारे पास दोगो 1 by 2 log x square 4x plus 5 minus का 10 inverse यह आएगा दोगो x plus 2 upon a प्लेस यह यह answer आगे यह इस्टें ठीक है तो इस तरह से solve करना था ठीक है चेक लेना वैसे answer आपका match कर रहा होगा इस्टें दोगो एक और mistake ना करना ठीक है दोगो बताते ठीक क्या जब हम लोग यहाँ पर मानते हैं यहाँ पर मानते हैं तो इस्टें बहुत सारे chemistry कर देते हैं अमने इसको t माना ठीक है इसको t नहीं माना ठीक है तो यहाँ पर भी t रख देते और यहाँ पर जब t रख देते हैं तो वो क्या हो जाता है 1 upon t हो जाता है पूठी है नमिस्टे कर लो ऐसे बच्चे बोलते हैं कि सर आपने इसको तो T मान लिया था नी तो यहाँ पे क्यों नहीं T रख खटी है तो यहाँ पे T नहीं मानेंगे T क्योंकि यह DT में convert नहीं होता है तो इसलिए इसको T नहीं मानते हैं इसको फूर उपर बना के इसको कुष्ण दिखते हैं कुष्ण नमबर 9 नमबर 9 नमबर लिखा हमारे पास 3x प्लस 1 अपन में 2x स्क्वेर प्लस x मानस 1 और dx यह कुष्ण लिखा है इसको यह तो फिर से दोगो वही टाइप आप आगी ती हैं यह सेकंड टाइप का कुष्ण है क्रम लोग सबसे पहले क्या करेंगे मिलोग अंस को माल लेंगे दो माना अंस में दो क्या लखा दो 3x प्लस 1 इसकोल टो d upon dx of 2x स्क्वेर प्लस x मानस 1 और प्लस का होता n होता ठीक है तो यह जागा दो हमारे पास ठीक है इसको solve कर लेते हैं यहां से m और n की value निकाल लेते हैं तो यह जागा दो sorry यहां यह जागा दो 4x यह जागा दो 4x प्लस 1 ठीक है यह आएगा प्लस का n है जागा चलो इसको अंदर कोड़ा करते हैं दो 3x मानस 3x प्लस 1 इसकोल टो 4mx प्लस के m प्लस n तो दौन अत्रप दो कोड़ांगे उक्तुलना कर दो दोनो तरफ x तथा अचयर पद की गोडांगे की तुलना ठीक है चलो तुलना कर लेते है दो ओ x का गोडांगे कितना है दो 4m टी है तो इसकोल टो इदर आयगा दो 3 और यासा दो m प्लस n isकोल टी है इदर आएगा दो गोडांगे कितना है 1 तो यहां से दोगो M का मान निकाल लेते ठीक है 3 वटे 4 आ जाएगा तो यहां से M का मान उठाके यहां पर रख दू 3 वटे 4 प्लस N इसकल टू 1 तो N इसकल टू जाएगा दोगो 1 माइनस 3 वटे 4 तो यह जाएगा N के वहले कितने जाएगी Sol कर लो 1 वटे 4 आ जाएगा अब यह मान आप क्या करना ठीक है इसको में लोग समीकर 1 डालेंगे ठीक है और इसको डालेंगे समीकर 2 समीकर 2 से आ जाते देगो समीकर 2 से समीकर 2 में मान रख देते ठीक M का मान रख दो दो तो यह आएगा मारे पास 3x प्लस 1 इसकल टू 3 बटे 4 और 4x प्लस 1 प्लस यह जागा दो n कमान रख देते हैं 1 बाई 4 यह आगे टिंगे इस्टो इन देगो इसको तुम्हें कुछ करना नहीं थी अगर तुम्हें इसको solve नहीं करना है यह इसको solve नहीं करना है इसको ऐसी रखना है जैसे लिखा है ऐसी रखना है अब यह दोगो मान टी है 3x प्लस 1 का मान उठा के यहां रखेंगे हम लोग सम्मिकर्ड 1 से सम्मिकर्ड 1 से दी है दो कितना जाएगा चलो मान वापेस कर देते दो कितना जाएगा यह आदेगा हमारे पास 3 बटे 4 4x प्लस 1 और प्लस 1 बटे 4 और अपन माएगा दोगो हमारे पास 2x स्क्वेर प्लस x मान नस 1 और dx अबको एकर वो अलगला डिवाइड कर दो इस्टों तो यह अलगला डिवाइड करेंगे तो 3 बटे 4 यह आदेगा 4x प्लस 1 अपन में यह आदेगा हमारे पास 2x स्क्वेर प्लस x मान नस 1 dx और फिर मान नस का आएगा दोगो 1 बटे 4 इसको डवाइड कर देते हैं अलग 2x स्क्वेर प्लस का x मान नस 1 यह आगे ठीगा अब यह दोगो 3 बटे 4 बार कर लेते हैं ठीए 3 बटे 4 बार कर लेंगे यह जाएगा 4x प्लस 1 और अपन में आएगा दोगो 2x स्क्वेर प्लस x मान नस 1 अब मान नस के 1 बटे 4 यह आगा दोगो dx यहापे dx और आएगा इस्टुएट dx ती अपन में आएगा 2x स्क्वेर प्लस x मान नस 1 यह आएगा इस्टुएटिएगा अब खेंगो इसमें हम लोग इसको t मान लेगे ठीए पहले वाले मानना है तो इसके नीचे लिखना है दोगो मानना 2x स्क्वेर प्लस x मान नस 1 इसकोल तो t इसका अपन कर लोग कितना हैगा 4x प्लस 1 इदर आएगा dt इपॉन dx आएगा तो dx इदर लिख देना ठीए dx इदर आएगा dt इपून को दोगो चेंज कर लेते ठीए कुशन को दोगो चेंज करेंगे यह आएगा मापास 3 by 4 उपर तो जाएगा dt इपॉन t आएगा minus यह आएगा दोगो 1 by 4 आजएगा 1 by 4 अब दोगो क्या करना है इस्टों दोगो यहाँ पे इसमें t नहीं रखना है यहाँ रखना है इसमें t माना पहले बाली में अब यहाँ पे दोगो इसको पूर उबर बनाएगा ठीए तो दोगो हमने पूर बनाने के लिए पीछे प्रासेश बताया था ठीए क्या प्रासेश होता सबसे पहले x square का जो गडांक है उसको एक बनाना है तो यहाँ से 2 common लो तो यह 2 common ले लेंगे तो कितना जाएगा तो इसको 2 common ले लो ठीए तो इसको पहले हम यह sign अडा दे थी ठीए 2 common लेंगे तो आएगा मारे पास 1 by 2 आजागा ठीए फर इंटिकेशन dx upon x square plus और यह आजाएगा मारे पास 2 common ले लो तो x upon 2 आजाएगा और minus के 1 by 2 आजागा यहाँ पर तो यह आएगा मारे पास x upon 2 minus के 1 by 2 यह आजाएगा इस्ट्वेंटी के इसके बाद दोगो इस्ट्वेंटी दोगो यह आजाएगा मारे पास 3 by 4 यह तो लोग मारे पास 1 upon t क्या होता है 1 upon t का इंटिकेशन लोग मारे पास 1 by 8 और यह आजाएगा दोगो dx upon square से लिख लेते x square plus 1 by 2 2x इतना लिख लेती है plus अब देखो देन से क्या करना अब x के बड़ां का आदा करो 1 by 2 का आदा करेंगे ठीकेशन एगा 1 by 4 अब इसका square कर दो 1 by 4 का whole square ठीकेशन इतना जोड़ेंगे इतनी गटा देंगे आपर तो 1 by 4 का square हम लोग जोड़ेंगे ठीकेशन एगा 1 by 4 का square गटा देंगे ठीकेशन एगा और यह minus का 1 by 2 लिखेंगे ठीकेशन जो पहले इस लिखा था तो इसको अटा देते हैं इस चुन ठीकेशन तो इसको जितना हमने जोड़ा ठीक उतनी हमने गटा दिया ठीकेशन तो whole square तो x plus 1 by 4 का whole square minus 1 by 16 टी minus 1 by 2 अब देगों इस्टों लासा समान करने कली क्या करेंगे इम लोग लासा समान करने कली टी उपा नीचे 8 से गुणा कर देंगे ठीके 8 से यह आएगा मारे पास 3 by 4 log mod t minus 1 by 8 वो यह जाएगा मारे पास देगो dx अपोंटी हम यह होगे हमारे पास x plus 1 by 4 का whole square minus लासा समान होगे देगो उपर 8 एक 9 तो 9 बटे 16 आजएगा यह ठीक है अब इसका t का मान और बापिस का दो t का मान क्या चला था देगो 3 by 4 log t का मान था हमारे पास 2x square plus x minus 1 यह मान ता ठीक है यह चेक कर लेती है दोगो पीछी से टीक कमान यही ता ठीक है तो यह जगा दोगो 1 by 8 वो इसको ऐसे लिख देदेंगे दोगो dx अपोंटी है x plus 1 by 4 का whole square minus इसको लिख देंगे 3 by 4 का whole square इसको ऐसे लिख देना ठीक है अब यहाँ पे दोगो formula बनेगा x minus 1 minus 1 by 8 x square minus a square दो 1 upon 2a a की value कितनी है दोगो 3 by 4 log दोग दोगो यह चेक है x minus a दो x plus 1 by 4 minus a और अपोंट मो होता है x plus a x plus 1 by 4 plus 3 by 4 और plus c यह आजागे इसको दोगो अपे अगर इसको दोगो solve कर लेती है यह वाला पार तो दोगो ऐसे note कर लेना ठी यहाँ पे हम इसको ऐसे लिख देती है इसको ऐसे लिख लेना यह वाला पार यह वाला पार ऐसे लिख लेना है आपे copy कर लेना और यह आएगा minus का कितना हैगा 1 by यह आएगा इसको काड़ देती है तो यह यह आएगा दोगो चार तुनियाट तो यह 12 आजाएगा ठी है यह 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 च्छो लॉक्त यह यह अरगो तो यह च्छो लोग तो यह पर 4x प्लस 1 माइनस के 3 और अपन मायगा दोगो अमारे पास यह आएगा 4x प्लस 1 प्लस 3 प्लस C तो यह आज़ेगा हमारे पास 1 बाइ 12 लोग टी एम उपर आगए 4X माइनस 2 अपन में नीचो जाएगा दो 4X प्लस यह जाएगा 4 अब प्लस C अब कहा करना इस टो है दो यह तो अब आपका आट टो लोग टीकिए अब 2 को में लेकर और काट दो 2X माइनस 1 अपन में यह जाएगा 2X प्लस 2 और प्लस C ठीक है इस टो दो अब चेक कर लेगा अब आपका अंसर मैच कर रहोगा यह टिक है आपका अंसर मैच कर रहोगा तो इस तरह से question solve करना तो इस तो इंठी है इसको दोगो question number 10 number तो 10 number question हमारे पास है लेखा है 2x minus 1 upon में नीचे लेखा है दोगो 2x square plus 2x plus 1 और dx यह लेखा है इस तो इस तो इसको दोगो सबसे पहले ठी है तो हम लोग क्या करेंगे या पर इसको माल लेंगे दोगो माना 2x minus 1 is equal to m d upon dx of her तो 2x square plus 2x plus 1 plus capital N यह आदाएगा इस तोन ठी है अब दोगो क्या करना 2x minus 1 is equal to m अब यह इस तोन दोगो क्या करो इसका आप्रान कर लेते ठी है यह आदाएगा 4x plus 2 आदाएगा आपकलन plus capital N आदाएगा अब अंदा गुणा कर लेते दोगो 2x minus 1 is equal to 4mx plus 2m plus n यह आदाएगा यहापे size लिख देते इस तोन दी है यह दोगो 4 यह 4 ताठी है 4 अब दोगो गुणांकों क्यों तुलना कर लोटी है दोनो तरफ दोनो तरफ x ताथ अच्चरपद की गुणांकों की तुलना गुणांकों की तुलना ठी है तो इसकी तुलना कर लोटी है दोगो गुलाँ को कितमा करेंगे तो कितना है कदो X का गुलाँ इधर कितना 4m इदर डो X का गुलाँ कितना है इधर 2 गर गो 2m प्ल stitch n इधर आजागा डो –1 यहाजाग ठिए अपके गरनात कदो एहां से M की वेल्यो कितना हजागी दो 2y4 आजाग ठिए तो यह जगा दो M की value आगे मारे पास 1 by 2 M तो 1 by 2 आगे रग दो यहाँ पर 2 into 1 by 2 plus capital N is equal to minus 1 तो यह तो इससे कड़ जाएगा 1 plus capital N is equal to minus 1 तो N की value कितनी आगे मारे पास minus 2 आगे ठीक है इसने दोगो यह value आगे अब यह value आपस करेंगे यह आपनी है इसको समिकार 2 डालो और इसको डालना एक ठीक है तो समिकार सबसे पहले लिखते हैं समिकार 2 से देखो 2 से value रुकते हैं देखो 2 से value आएगे मारे पास 2x minus 1 is equal to M की value कितनी है M हमारे पास 1 by 2 और x की value sorry M की आग वाले रुक दो ठीक है 4x plus 2 और plus N की value रुक दो N की value कितनी है मारे पास minus का 2 यह आजागा इसको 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 अब यह वाला मान समिकार एक में बापेस करतो समिकार 1 से तो यह आजागा integration इसको 2x minus 1 का मान रख देते हैं तो 1 by 2 4x plus 2 minus के 2 और अपान मायगा देगो नीचे 2x square 2x plus 1 dx यह आए गा इसको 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 आले राट का देते हैं तो 1 by 2 4x plus 2 अपान मायगा 2x square plus के 2x plus 1 minus के 2 अपान इसको लिख देंगे 2x square plus के 2x plus 1 और dx देगे whole dx देगे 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 अब सको इसको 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 लिख देगो 1 by 2 अपान का लो यह जागा हमारे पास 4x plus 2 अपान माय जागा 2x square 2x plus 1 और dx minus 2 यह जागा देगो dx अपान 2x square plus 2x plus 1 यह आजागा ठीगा इसको लिख देगो आप क्या करना यह पहला वाला देगो integration solve कर लिख देगो इसको क्या करेंगे यह नीचे वाले को t मान लेंगे t इसको t मानना मत देगो तो माना 2x square 2x plus 1 is equal to t तो इसका आपको नहीं कर लो 4x plus 2 is equal to 2 जाएगा dt upon तो यहाएगा हमारे पास dx is equal to जाएगा dt जाएगा dt जाएगा dt जाएगा dt जाएगा इसका differentiation कर ले ना ठीक है अब दोगो पूसल को change कर लेते हैं तो यहाएगा हमारे पास 1 by 2 उपर तो dt हो जाएगा upon में t हो जाएगा फिर माइनस ठीक है और इसकी दोगो value कितनी थी यह था हमारे पास 2 बार कर लिया था तो तो बार ही था अब क्या करना है इस तो इस बार ले पार्ट को देखो इस बार ले पार्ट को में पूर बर बनाना ठीक है पूर बना के इसक माइनस कुछ आएगा something कितना हैगा दो प्लस काएगा 1 by 2 थी यह 2 कॉमनली है तो यहाँ पर 1 upon 2 आजाएगा यहाँ तो प्लस काएगा दो 1 by 2 आजाएगा तो 2 से तो काट दो यह आएगा मारे पास 1 by 2 लोग मौट ती आजाएगा फिर माइनस थी है यह जाएगा dx upon इसको दो 1 by 2 हो जाएगा अब 1 by 2 का क्या करो इसको कर लो ती यहाँ पर जोड़ देते हैं और गठा भी देते हैं पहले जोड़ना है थी यहाँ तको के स्ट्वेंट गठाना बाद में है प्लस 1 by 2 यह आजाएगा आपकर न देगो इसको दो यह तो फर्मला बन जाएगा a plus b का whole square यह जाएगा 1 by 2 log mod t minus integration ठी है dx अपोन यह आएगा मारे पास a plus b का whole square तो x plus 1 by 2 का whole square और minus 1 by 4 plus 1 by 2 यह लिखा ठी है अब देगो लासा लेने एक लिए क्लिए क्या करें इसको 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 उपन नीचे 2 से गुणा कर दो ठी है लासा समान माना देगो यहाँ पे 4 है तो यहाँ पे dx अपोन इसको लिख देगो x plus 1 by 2 का whole square और minus यह जागा दो लासा तो समान होगे आठी है तो यह कितना हो जाएगा मारे पास उपर दो यहाँ पे 2 आएगा यहाँ पे 1 आएगा तो plus का 2 वो minus का 1 तो plus का 1 by 4 बच जाएगा ठीक है इसको इसको solve कर रहे तो यह आजाएगा हमारे पास अपकर नश्या दोगों T की value आरक देथे हैं T की value आप इसकर देते हैं तो T की value थी हमारे पास 1 by 2 लॉक 2x square 2x plus 1 यह value दिए हैं अब यह जाएगा तो हमारे पास dx अपॉन यह जाएगा x plus 1y2 का whole square और इसको लिख देते हैं दोगो 1y2 का whole square अब यहाँ फे formula लगेगा x square plus a square टीए हैं तो यह आला formula यह जोगा ठीए है यह formula यह जाएगा यूज़ करेंगी dx अपॉन x square plus a square यह जाए 1y a 10 inverse x अपॉन a plus c यह जाएगा फामुला यूज़ करना ठीए यह जाएगा मारे पास दोगो 1y2 log 2x square plus 2x plus 1 minus टीएगा फामुला यूज़ करो दोगो यह जाएगा 1 upon a sorry 1 upon a a की value कितनी है दोगो 1 by 2 10 inverse x upon a x plus 1 by 2 upon में 1 by 2 plus c तो यह answer आएगा मारे पास दोगो लेग लेते दोगो final answer कितना आएगा मारे पास तो 1 by 2 log 2x square plus कि 2x plus 1 और फिर minus के दोगो उपर जाएगा यह 2 हो जाएगा दोगो 10 inverse यह आएगा यह answer दोगो लासा लेड़ो ठी है 2 लासा लेड़ो तो यह आएगा मारे पास 2x plus 1 आजाएगा और लासा कड़ जाएगा ठी plus c तो यह answer आएगा यह इस्टोँ थी check लो दोगो answer match कर रहा होगा इसके बाद दोगो इस्टोँ दोगो question number आप मारे पास 11 number question question number 11 11 number question लिखा है x upon नीचे लिखा है x की पाव 4 plus x square plus 1 यह question लिखा ठी है और dx इसको मैं solve बरना ठी है दोगो कैसे solve करेंगे सबसे पहले दोगो कुशन को ऐसे लिख लेते हैं x upon यह नीचे लिखा दो x square का whole square लिख देते हैं plus x square plus 1 और dx यह लिख देंगे ठी है अब यहाँ पे हमलोगों दोगों माल लेंगे ठी है माना x square is equal to t मालना ठी है आपी तो यह आएगा differentiation 2x is equal to जाएगा dt upon dx आजाएगा dx बदर भी देना ठी है 2x dx is equal to कितना जाएगा dt आजाएगा x dx is equal to यह देगा मारे पास dt upon 2 आजाएगा ठी है इसटो है देगो अब यह करना देगो यह value ठाक है यह रख देते हैं question को दोगो हम change कर लेते हैं तो 1 upon यह देगा t square plus t plus 1 into dt upon 2 आजाएगा तो हम लोग यहाँ से क्या करेंगे देगो 1 upon 2 तो बाहर कर लेंगे यह देगा dt upon t square plus t plus 1 अब देगो इसको में पूर बढ़ बनाना पड़ेगा ठीग फिर से तो क्या करना देगो यहाँ से 1 by 2 यह देगा dt upon t square plus t देगो यहाँ पे t square का गुणाँ एक तो पहले ही से ठीग है आप का करना देगो t का गुणाँ कितना है देगो 1 1 का अधा करो कितना जाएगा एक रखेंगे 1 by 2 1 by 2 का हम besten कmir करेंगे square करेंगे ठीग है अतना यहाँ पे square करके जोड देते है और गठा भी देते है जितना अमने जोड़े उतना गठा दिए प्लस क्या करेंगे 1 कर देंगे यह आजागा इस तो इंठीक है इसको दोगो यहाँ पर इसको मटा देते अब इसको दोगो यह तो फर्म्ला बन जाएगा a प्लस b का whole square यह आएगा मारे पास 1 by 2 यह जागा दोगो dt upon नीचे आएगा t plus 1 by 2 का whole square a प्लस b का whole square माइनस 1 by 4 plus 1 इसको शॉल कर लेते दो 1 by 2 यह जागा दोगो dt upon नीचे आएगा दो t plus 1 by 2 का whole square और plus t यह जागा इदर लासे लेलो 4 जी है तो 4 और माइनस 1 3 by 4 आजागा 1 by 2 यह जागा दो हमारे पास dt upon t plus 1 by 2 का whole square प्लस t यह हो जागा मारे पास 3 by root 3 upon 2 का whole square लेते अब यहाँ पे इस्टों लगेगा x square plus a square ठीक है x square plus a square तो यह formula होता है 1 upon a a मतलब root 3 upon 2 10 inverse x upon a t plus 1 by 2 upon me root 3 by 2 plus c यह जागा दिया अब दो final answer कितना हैगा हमारे पास final answer आएगा दो यह तो 2 से टुकर जाएगा तो 1 by root 3 और यह आएगा मारे पास 10 inverse इसमें भी लासा ले लो दोगो 2 last आएगा ठी तो यह आएगा 2t plus 1 upon me root 3 ठी plus c अब t की value आख देते ठी t की value आख देते दो कितना जाएगा हमारे पास यह आएगा मारे पास 1 by root 3 10 inverse तो यहाँ से आजाएगा दोगो हमारे पास यह आएगा दोगो 2x square plus 1 और upon me root 3 ठीक है और यह आएगा सुरी यहाँ पर इसे बलके लगा देने ठीक है और plus c यह answer आएगा इसके बाद दोगो इसके बाद दोगो अब type चलते हैं अंगली type type number 3 type number 3 type 3 क्या कहता है दोगो integration dx under root लिखा दोगो ax square bx plus c ठीक है इस टोगो तो इस type में कैसे solve करना ठीक है तो सबसे पहले आप लोग क्या करोगे जो under root के अंदर लिखा ठीक है इसको में पूर बनाना होगा ठीक है तो जब हम पूर बनाएंगे तो क्या करना है सबसे पहला काम कि x square का बढ़ांक a खोने चीए तो हम लोग a बाहर लेंगे ठीक है तो a को जब बाहर निकालेंगे तो इसको 1 upon root a बाहर आएगा ठीक है और dx upon नीच्चो जगा दोगो under root में यह आएगा मारे पास x square plus b upon a x plus c y a यह आजाएगा इस 20 अब करने तो इसको हम पूर उपर गनाएंगे दानस दिकना 1 upon root a यह जाएगा dx upon under root के अंदर यह x square plus b upon a x plus अब देखो x के गणाएंगा आदा करो तो b upon कितना आएगा 2 a आएगा अब इसका बार कर लो ठीक है इसका बार कर देंगे तो b upon 2 a का whole square जोड़ देंगे तो b upon 2 a का whole square गटा देंगे जितना हमने जोड़ा थी उतनी ही गटा दिया plus c y a यह आजागा इस 20 अब कर देखो यहाँ पर इसको देखो यह तो formula लिखा a plus b का whole square तो 1 upon root a यह देगा dx upon इसको लिख देंगे under root में x plus x plus b upon 2 a x plus a का whole square ठीक है पर minus ठीक है और यह आजागा हमारे पास देखो b square upon 4 a square plus c upon a यह आजागा तो 1 upon root a यह आजागा हमारे पास dx upon इसको लिखेंगे देखो x plus b upon 2 a का whole square minus ठीक है इसको देखो क्या करना है उपर नीचे यहाँ से 4 a का गुणा कर दो ठीक है देखो यहाँ पर 4 a square है तो यह आजागा हमारे पास b square plus के 4 a c upon में 4 a square यह आजागा आप क्या करना है देखो 1 upon root a यह आजागा देखो dx upon under root में आजागा x plus b upon 2 a का whole square plus d है यह आजागा दो 4 a c minus d b square इसको ऐसे लिख देखो upon में 4 a square ठीक है इस देखो अब क्या करना दो इसको और अभी एक के step लिखते हैं लोग यह आजागा दो हमारे पास 1 upon root a dx upon under root करना ठीक है तो यहाँ पर देखो यह जो संख्या आए ठीक है इसको आजागा ऐसे लिखेंगे x plus b upon root a का whole square इसको भी हमें square में convert करना ठीक है यहाँ पर तो इसको में work में लिखना होगा यहाँ ठीक है जो कुछ भी होगा कैसे लिखेंगे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर प्लस आता ठीक है तो फार्मला अलग लगेगा अगर यहाँ पर माइनस आता तो अलग लगेगा और यहाँ पर पहला वाला माइनस और यह प्लस होगे तो फार्मला अलग लगेगा तो यहां पर तीन formula use होंगे ठीक है देखो मताते कौन से तो यह दागा दोगो formula use करेंगे दोगो use formula use करेंगे हमने formula कौन सा पहला देखो formula dx upon under root में सबसे पहले दोगो x square minus a square ठीक है यह यह आला formula use करेंगे तो यह formula होता है log x plus under root में x square minus a square यह वाला फामुला होताँ है x square minus a square plus c यह वाला फामुला ठीक है, पहला जब यहाँ पर minus आएगा, second फामुला देओ dx upon under root में x square plus a square तो यह इसको लखेंगे लोग यह होता है x plus under root में x square plus a square plus c यह वाला formula यूज़ करना ठीक है और थर्ड वाला formula देखो है हमारे पास dx upon ठीक है under root में a square minus x square मालों यह संख्या यह वाली minus हो जाए यह वाली plus करे तो यह वाला formula बनेगा फिर तो यह आएगा हमारे पास sin inverse x upon a plus c तो यह तीन formula यूज़ करना है आपको ठीक है याद रपना ठीक है इन तीन formula को तो यह थार टाइप ठीक है तो हम इस तरह question को solve करेंगे ठीक है और यह तीन formula यूज़ होंगे इससे जादा question नहीं होगा तो अब question देखो एक question बताते है question number है हमारे पास 12 number ठीक है integration ठीक dx upon under root में 4x square minus kx plus 4 यह लिखा इस तुन ठीक है तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग दान्स दिखना इसको पूड़ बनाएंगे ठीक है under root के अंदर जो लिखा है इसको हम लोग क्या बनाएंगे पूड़ बनाने के लिए सबसे पहला काम होता है कि x square का गुड़ांग के एक होने ची ठीक है तो x square गुड़ांग के एक बनाएंगे ठीक एक गुड़ांग कैसे बनेगा तो हम 4 common लेंगे तो 4 को common लेंगे ठीक है तो 2 बार आजाएगा फिर under root में जाएगा यह x square 1 by 4x plus यहाँ पर चार कम लेंगे ठीक है तो यह आएगा और प्लस 1 आएगा ठीक है इतना आ जाएगा इस्ट्विन अभी 2 बार कर लो तो 1 by 2 बार कर लेंगे यह जाएगा हमारे पास dx अपन under root में यह आएगा x square minus 1 by 4x plus तो इस्ट्विन देखो density अब क्या करना अब इसको दोगो x square का गुणांग एक बन गे ठीक है अब दो x के गुणांग का आदा करो x का कितना गुणांग है 1 by 4 ती इसका आदा करेंगे तो कितना आएगा 1 by 4 into 2 तो यह आएगा 1 by 16 आजाएगा तो यहाँ पर क्या करना एक बटे 16 का 1 by 2 यह जाएगा हमारे पास dx अपान अंडरूट का अंदाट ही है यह तो फामुला बन गे दोगो a plus b का sorry a minus b का ओल स्कार बनेगा a minus b का ओल स्कार x minus 1 by 4 का sorry 1 by 4 नहीं 1 by 16 1 by 16 का ओल स्कार plus यह जाएगा 256 plus 1 तो यह जाएगा दो 1 by 2 dx अपान whole square plus यह जाएगा यहाँ पे लास अले लोग ठीक है लास अले यह कितना आएगा 256 एक कम कर देंगे तो यह आएगा plus का आएगा 255 अपान में जाएगा 256 आजएगा अब इसको तो हम लोग ऐसे लखेंगे 1 by 2 dx अपान अंडरूट में यह लिखेंगे हम लोग x minus 1 by 16 का whole square plus इसको लिख देंगे देगो रूट में 255 अपान 16 का whole square ऐसे लिख देना ठीक है अब देगो फामला कौन से लगएगा यहाँ पे ठीक है पहला वाला फामला यूज होगा ठीक है देगो दूसरा वाला ठीक है यहला फामला है यूज कर लेना root के अंदर है x square plus a square तो यूज करो दोगो फामला ठीक है तो यह अगर 1 upon 2 log ठीक है x plus तो x मतला पूरा लखना है यह ठीक है यहाँ पूरा लिख लेखने हम लोग क्या लखेंगे x minus 1 by 16 plus under root में ठीक है अब mod बंद करते हैं ठीक है mod बंद करके plus c यह आजागा ठीक है यह आपे mod बंद करके plus c यह आजागा ठीक है इसको ज़्यादा हो ठीक है अभी solve करना पड़ेगा अगर आपका answer ना मैस करें ठीक है तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा थोड़ा इसको solve होना पड़ेगा इस्टोन दोगो answer थोड़ा different आ रहा थी है sorry student दोगो एक mistake होगी है mistake होगी इसका जब half करेंगे 1 by 4 का half 1 by 4 का half करेंगे तो कितना हैगा 1 by 8 आएगा थी है ये 1 by 8 का whole square करके add करना है यहाँ पर sorry ये mistake है यहाँ पर ये mistake होगी यहाँ पर ये mistake होगी तो अपर करना देगो इसको ने देगो 1 by 8 का square add करना थी है यहाँ पर सब्टेट करना थी है घटा देना और ये आएगा महारे पास 1 by 8 तो 1 by 8 का whole square आएगा 1 by 8 आजाएगा 1 by 8 गा तो ये आजाएगा 1 by इसका आएगा ये आएगा मारे पास 64 आएगा ये आजाएगा मारे पास 63 upon 64 ठीक है येतना आजाएगा इसको क्या लिग देना यहाँ पर 63 और यहाँ पर लिग देना 8 इसको यह से लिख देना, यहाँ पर 8 लिख देंगे, और यहाँ पर 8 लिख देंगे, इस्टेइन देगो, 8, ठीक है, और यह आदाएगा, 8, और यहाँ लिख देंगे, 63 अपॉन में 8, प्लस C, तो यह आएगा इस्टेइन देगा, इसको दो अभी आंसर आगरना मैस करना हो तो इसको और थोड़ा solve करना पड़ेगा हमें तो 1 by 2 लॉक ठीक है इसका लासा लिए डो rx minus 1 ठीक है प्लस अपन में 8 आएगा और यह आएगा अंडर रूट में ठीक है इसको दो solve करना ठीक है इसको जब solve करेंगे तो इसको solve करेंगे तो यह आएगा, इसको solve करेंगे तो यह आएगा तो यह आएगा मारे फास ठीक यह वाला portion लिख देना हमें तो इसको जब solve करेंगे तो यह आएगा स्क्वेर माइनस यह आएगा पन बाई फोर एक्स प्लस बन आ जाएगा इतना आएगा इस्ट इंठी है यह अब प्लस यह आ जाएगा यहाँ अब क्या करो इसका भी इन नहीं तो आप ऐसा गरोड़ी है यहाँ पर यहाँ पर अठा देते प्पोर्शन को ठीक है और इसका इसके अंडरोट के अंदर आएगा इसकी अंडरोट के अंदर ही है शिस्टि फोर अंडरोट के अंदर तो यह आ जाएगा ऐसे कहलेने आपको तो यह आएगा दो को 1y2 log 8x-1 upon 8 plus under root में यह आएगा मारे पास 64x square minus 16x plus 64 और upon में आजाएगा 8 plus c यहां पर दी तो यहां पर आजाएगा दो log यह आएगा मारे पास 8x minus 1 plus under root में 64x square minus के 16x plus 64 और upon में आएगा 8 plus c अब दो यहां पर फामला लगेगा कांसे फामला लगेगा यहां पर log m by n लगेगा तो में लोग क्या करेंगी दो इसको यहां पर solve कर देते दो यहां आएगा मारे पास 1 by 2 तो यहां पर 1 by 2 आ राएगा 1 by 2 log इसको ऐसे लिख लेते दो तो log यहां पर यहां पास 8x minus 1 प्लस अंडरूर्ड में यहां आएगा 64x square minus के 16x plus के 64 तो मारे पास देगो log m बटे n लगाना है log m बटे n यहां पर मारे पास minus का log 8 प्लस यहां देगा यहां आएगा हमने एक फार्मला यूज कर लिया ठीक है इसको अंदेगो log m by n यह फार्मला होता है log m minus के log n यह और फार्मला यूज किया ठीक है यहां देखना अब क्या करना है इसको यहां पर लोग ठीक है यह लोग है अब यह दो अचर में चला जाएगा ठीक है इसको अम लोग लिख देते है c 1 तो 1 by 2 log 8 x minus 1 प्लस अंदर रूड में यह आएगा हमारे पास 64 x square माइनस के 16 x प्लस के 64 और प्लस के c 1 लिख देते ठीक है इसको सबको क्या लिख देंगे c 1 तो इसको अंदेगो यह जरूर नहीं है यह आंसर में च करे ठीक है यह आंसर में कुम कुछ भी लिख दो टीए c1 लिख दो या c2 लिख दो कुछ भी लिख सकते हो तो यह आंसर आएगा 20 है देगो इसको थोड़ा साही से इसको साही से लिख देते है टीए लाग टीए तो अब आपका अंसर Competition hunter आप चेक कर लेना देगो आंसर मेंच कर रहा होगा तो इस तरह से solve करना था इस्ट्विंट है देख लेते हैं पीछे ठीग है कोई mistake नहीं है वैसे ओलेटी है सही होगा ठीग है तो इस्ट्विंट को जो नए जो exercise के जो बागी questions है वो अंगले lecture में solve करेंगे ठीग है अंगले günst में, आर में तो इस्ट्रा आरवाट से जो औरा जैसे हैं रहादागी कर दोड़िंट कर दो कि नहीं है